हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Vyanjan Vatika Rasoi में। आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट भाजी बड़े। भाजी बड़े काफ़ी जल्दी तैयार हो जाते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Bhajiwada बनाने के लिए चाहिए बेसन एक कप, बारीक कटा हुआ पालक एक कप, बारीक कटा हरा धनिया आधा कप, बारीक कटी हुई मेथी एक कप, बारीक कटा हुआ प्याज आधा कप, अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच, सूखे मसाले मिलेंगे नमक स्वाद अनुसार या एक चम्मच, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, जीरा एक चम्मच, धनिया साबुत धनिया एक चम्मच और हींग चुटकी भर या one fourth teaspoon, baking soda आधा चम्मच। अब सबसे पहले सारे वेजिटेबल्स को अच्छे से दो या तीन पानी से वॉश कर लेंगे। एक बाउल लेंगे, उसमें बेसन ले लेंगे, उसमें हम पालक मिक्स कर देंगे, हरा धनिया मिक्स कर देंगे, हरी मेथी मिक्स कर देंगे, बारीक कटा हुआ प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट, सूखे मसाले में हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, जीरा, साबुत धनिया, हींग पाउडर, नमक, सभी चीज़ों को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेकिंग सोडा को सबसे लास्ट में डालना है, इसलिए अभी नहीं डाला है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। एक चम्मच गरम तेल डाल देंगे, जिससे कि जो बड़े हैं आपके वो काफ़ी स्पंजी बनेंगे। अब सबसे लास्ट में सोडा डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यदि आपको थोड़ा हार्ड लग रहा है ये मिक्सचर, तो आप थोड़ा सा एक चम्मच भर पानी मिक्स कीजिए, क्योंकि हमने पालक मेथी को वॉश किया था इसलिए उसमें भी थोड़ा पानी रहता है, इसलिए बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब अच्छे से मिक्स करके रख लेंगे आटे के जैसा गूँथ कर। अब गैस ऑन करेंगे, एक पैन रखेंगे और उसमें फ्राई करने के लिए ऑयल डालेंगे। अब छोटा-छोटा पोर्शन लेकर गोल गोल शेप में इस तरह से Bhajiwada बना देंगे और डीप फ्राई करेंगे। अब जब ये थोड़ा सा ब्राउन कलर आ जाता है, इनका कलर चेंज हो जाता है, तब हम इसे निकाल लेंगे।
देखिए लाइट ब्राउन कलर आ गया है। अब इसे एक कटोरी की सहायता से प्रेस कर देंगे, चपटा कर देंगे। अभी ये पूरी तरह नहीं सिका, इसको एक बार और सेकना है। इसी तरह से सारे भाजी बड़े आप चपटे कर कर फिर दोबारा रिफ्राई कर लीजिए। Bhajiwada फ्राई करते समय तेल को गरम करने के बाद आंच को धीमी कर लेनी है। उसके बाद धीमी आंच पर ही सेकना है आपको, दोनों समय, रिफ्राई करते समय भी और फर्स्ट चांस जो डाला था उस समय भी। और इस तरह से हमारे भाजी बड़े तैयार हो गए। यदि आपको मेरी भाजी बड़े की रेसिपी पसंद आई है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपको भाजी बड़े की रेसिपी कैसी लगी। और यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।